बारहवां पाठ, शहीद झलकारीबाई, पृष्ठ संख्या छियासठ से बहत्तर तक। अब सुनिए एकांकी, शहीद झलकारीबाई, सन अठारह ईस्वी। अपने महल में रानी लक्ष्मीबाई चिंतित अवस्था में, रानी वीरवेश में। रानी के सामने नाना साहब और कुछ विश्वास पात्र सामंत बैठे हैं। पास ही एक पलंग पर रानी का दत्तक पुत्र दामोदर राव बैठा है। लक्ष्मीबाई, झांसी के वीरों, अंग्रेज़ों की विशाल सेना ने झांसी को चारों ओर से घेर लिया है। हमारी सेना के अनेक योद्धा वीर गति प्राप्त कर चुके हैं। कुछ सरदार अंग्रेज़ों से जा मिले हैं। अब हमारे सामने सिर्फ़ एक ही रास्ता बचा है कि हम किले का फाटक खोल दें और अंग्रेज़ सेना को युद्ध के लिए ललकारें। झांसी की रक्षा के लिए अपने प्राणों के बलिदान का अवसर आ गया है। सामंत, रानी माँ, झांसी पर अपने प्राण न्यौछावर करने के लिए हम हमेशा तैयार हैं। दामोदर राव की सुरक्षा का प्रबंध भी हम कर लेंगे। लेकिन जानबूझकर अंग्रेज़ों की सेना के सामने जाकर प्राण देने में कोई समझदारी नहीं है। उचित तो यह होगा कि किसी तरह किले से सुरक्षित निकलकर हम फिर से सेना को संगठित करें। लक्ष्मीबाई, मैं आपकी योजना से सहमत हूँ, लेकिन अब इस अंग्रेज़ सेना का घेरा तोड़कर किले से बाहर निकल पाना आसान नहीं है। आप तो जानते ही हैं कि अंग्रेज़ों के भेदिए महल के भीतर भी हैं। ये गद्दार हमारी छोटी छोटी बातें अंग्रेज़ों तक पहुँचा रहे हैं। ऐसी स्थिति में चूहे की तरह बिल में घुसे रहने से तो अच्छा है हम शेर की तरह शत्रु पर टूट पड़े। नाना साहब, महारानी, आप जैसी वीरांगना को हम मरने के लिए अंग्रेज़ों की सेना के सामने नहीं धकेल सकते। मैं सामंत की बात से सहमत हूँ। आपका यह निर्णय वीरोचित तो है, पर रणनीति की दृष्टि से उचित नहीं है।
हमें कोई दूसरा रास्ता निकालना होगा। आपकी पराजय केवल रानी लक्ष्मीबाई की पराजय नहीं होगी, वह झांसी की पराजय होगी। यदि झांसी इतनी आसानी से पराजित हो गई तो पूरे भारत में चल रहा स्वाधीनता संग्राम ही खतरे में पड़ जाएगा। सबकी निगाहें आप पर टिकी हैं। एक दूत का प्रवेश। दूत, महारानी की जय। लक्ष्मीबाई, कहो दूत, क्या समाचार लाए हो? दूत, रानी माँ, समाचार शुभ नहीं है। अंग्रेज़ों की सेना का घेरा झांसी के चारों ओर बहुत कड़ा हो गया है। उन्होंने आपको ज़िंदा ही पकड़ने की ठान रखी है। लक्ष्मीबाई, दूत तुम जाओ, घटनाओं पर कड़ी निगाह रखो। दूत तेज कदमों से चला जाता है। लक्ष्मीबाई, नाना साहब, मैं किसी भी हालत में अंग्रेज़ों की बंदी नहीं होना चाहती। मैं झांसी की रक्षा करते करते शहीद हो जाना पसंद करूँगी। आप आदेश दें, हम अंग्रेज़ों पर टूट पड़ना चाहते हैं। तभी नारी सेना की सेनापति झलकारी बाई का प्रवेश होता है। लक्ष्मीबाई की हम शक्ल। झलकारी बाई, महारानी की जय। लक्ष्मीबाई, आओ आओ झलकारी बाई, तुम ठीक समय पर आई हो। कहो, तुम्हारी सेना की क्या तैयारी है? झलकारी बाई, रानी माँ, नारी सेना अगली पंक्तियों में लड़ने के लिए तैयार खड़ी है। बस आपके आदेश की प्रतीक्षा है। किंतु लक्ष्मीबाई, किंतु क्या? निसंकोच होकर कहो। झलकारी बाई, गुस्ताखी माफ़ हो रानी माँ, मुझे इस निर्णायक युद्ध के लिए आपके वस्त्र, पगड़ी और कलगी चाहिए। लक्ष्मीबाई मुस्कुराकर, ठीक है झलकारी, तुम्हारी यह इच्छा अवश्य पूरी होगी। लक्ष्मीबाई कक्ष में जाती है और एक थाल लाकर झलकारी को देती है। झलकारी उन्हें झुककर प्रणाम करती है। झलकारी का प्रस्थान। लक्ष्मीबाई, देखा आपने, अब अधिक सोचने का समय नहीं है, मैदान में उतरने का समय है।
नाना साहब कुछ कहना ही चाहते हैं। तभी झलकारी बाई रानी की वेशभूषा में सजकर प्रवेश करती है। सब लोग उसे देखकर आश्चर्य में पड़ जाते हैं। नाना साहब, अरे झलकारी बाई, तुम तुम तो हूबहू लक्ष्मीबाई लग रही हो। झलकारी बाई, आप ठीक कह रहे हैं। मेरा रानी माँ का हम शक्ल होना शायद आज ही सार्थक हो सकता है। नाना साहब, झलकारी बाई, तुम्हारी योजना क्या है? यह तो बताओ। झलकारी बाई, मेरी योजना यह है कि मैं अपनी सेना लेकर किले के मुख्य द्वार पर अंग्रेज़ों को उलझा कर रखूँगी। इससे उनका पूरा ध्यान मुझ पर बना रहेगा। वे रानी समझकर मुझे घेरने का प्रयत्न करते रहेंगे। इतने में रानी माँ दामोदर सहित अपने वीर सैनिकों को लेकर महल से दूर निकल जाएँगी। लक्ष्मीबाई, लेकिन झलकारी बाई, मैं तुम्हें जानबूझकर मौत के मुँह में कैसे जाने दूँ? झलकारी बाई, रानी माँ, आप ही ने हमें सिखाया है कि वीरांगनाएँ मौत से नहीं डरती। हम प्राणों की बाजी लगाकर भी झांसी की रक्षा करेंगे। नाना साहब, झलकारी बाई ठीक कहती है महारानी। अब आप देर मत कीजिए। झलकारी बाई जैसा कहती है, वैसा ही कीजिए। महारानी की जय, झांसी अमर रहेगा जय घोष करते झलकारी बाई का प्रस्थान। लक्ष्मीबाई के वेश में झलकारी बाई अंग्रेज़ी सेना पर टूट पड़ती है। अंग्रेज़ी सेना को काटती हुई झलकारी बाई आगे बढ़ती है। नारी सेना भी शत्रुओं को काटती हुई युद्ध कर रही है। झलकारी बाई के शरीर पर अनेक घाव लगे हैं। वह निढाल है। यह देखकर जनरल अपने सैनिकों को हुक्म देता है। जनरल रोज, सैनिकों, झांसी की रानी को ज़िंदा पकड़ना है। चारों ओर से घेर लो इसे। अंग्रेज़ी सेना आगे बढ़ती है और निढाल झलकारी बाई को बंदी बना लेती है। जनरल रोज, झांसी की रानी, तुम बहुत बहादुर हो। हम तुम्हारी बहादुरी को सलाम करते हैं, लेकिन अब तुम हमारी बंदी हो। झलकारी बाई, जनरल, झांसी की रानी को ज़िंदा पकड़ना तुम्हारे बूते की बात नहीं है।
वह जीवित रहने तक स्वतंत्र ही रहेगी। रानी झांसी की जय। इतना कहकर झलकारीबाई बेहोश हो जाती है। जनरल रोज, क्या यहाँ कोई है जो इसे पहचानता हो? एक सैनिक वहाँ आता है और झलकारी को पहचान लेता है। सैनिक, जनरल, आपका शक ठीक है। यह लक्ष्मीबाई नहीं, उसकी हमशक्ल झलकारीबाई है। जनरल रोज, झलकारीबाई, इस औरत ने तो कमाल कर दिया। झलकारीबाई का मृत शरीर धरती पर पड़ा है। जनरल रोज अवाक खड़ा है। पर्दा धीरे धीरे गिरता है। अभ्यास, शब्दार्थ, चिंतित, परेशान, सोच में पड़ा हुआ, दत्तक पुत्र, गोद लिया हुआ बेटा, ललकारना, चुनौती देना, स्वाधीनता, आज़ादी, निगाह, नज़र, दृष्टि, निर्णायक, निर्णय करने वाला, हम शक्ल, एक जैसी शक्ल सूरत वाला, निढाल होना, थक जाना, विश्वास पात्र, जिस पर विश्वास हो, गद्दार, विद्रोही, संग्राम, युद्ध, वीरांगना, वीर स्त्री, कलगी, पगड़ी में लगाया जाने वाला तुर्रा, हूबहू, वैसा का वैसा, अवाक होना, आश्चर्य में पड़ जाना, रणनीति, योजना। एक, पढ़ो, समझो और करो। नमूना है चिंता, चिंतित। जीवन, पीड़ा, उपेक्षा, सुरक्षा, पराजय। दो, मुहावरे। अपने प्राणों के बलिदान का अवसर आ गया है। इस वाक्य में प्राणों का बलिदान देना मुहावरे का प्रयोग हुआ है। हम कुछ और मुहावरे बोल रहे हैं। इनका अपने वाक्यों में प्रयोग करो। टूट पड़ना, निढाल होना, वीर गति पाना, शहीद हो जाना, प्राणों की बाजी लगाना, मौत के मुँह में जाना, मैदान में उतरना। तीन, पाठ से। क, झलकारीबाई ने लक्ष्मीबाई से किस चीज़ की मांग की और क्यों? ख, जनरल, झांसी की रानी को ज़िंदा पकड़ना तुम्हारे बूते की बात नहीं है। यह किसने, किससे और क्यों कहा? ग, झलकारीबाई का क्या हुआ? चार, खोजबीन। क, आज़ादी की लड़ाई में हिस्सा लेने वाली कुछ महिलाओं के नाम बताओ। ख, रानी लक्ष्मीबाई के बारे में सुभद्रा कुमारी चौहान की एक प्रसिद्ध कविता तुमने पढ़ी या सुनी होगी। उसकी कुछ पंक्तियाँ कॉपी में लिखो। पाँच, तुम्हारी समझ। तुमने इस एकांकी को अच्छी तरह से अवश्य समझ लिया होगा। अब इस पाठ के आधार पर स्वयं कुछ प्रश्न बनाकर लिखो, उनके उत्तर भी लिखो। यदि तुम चाहो तो उत्तर देने के लिए अपने साथी से प्रश्नों की अदला बदली भी कर सकते हो। छह, हम शक्ल। झलकारीबाई लक्ष्मीबाई की हम शक्ल थी। तुम्हारे विचार से हम शक्ल होने के क्या-क्या लाभ या हानि हो सकते हैं? सात, अभिनय। इस एकांकी का कक्षा में अभिनय करो। तुम बिना किसी अतिरिक्त सामग्री के भी नाटक का मंचन कर सकते हो।